इन दोर में गाजा बेशने वाली दो सगी बहनों और भाई को पुलिस ने पकड़ा है आरोपी बाहर से गाजा अलाकर उसे पुडिया बना कर अलग-अलग ठिकानों से बेशते थे मोबाईल पर मैसेज और वाटसेप कर एक दूसरे को डिलेवरी देते थे पुलिस के मताबिक पकड़ाई बहनों में से एक कॉलेज की स्टूडेंट है वही कॉलेज स्टूडेंट को गाजा सप्लाई करती थी फिलहाल आरोपियों को गाजा बेशने वाली की तलाश की जारी है पुलिस थाना MIG की SI सीमा सर्मा के मताबिक पकड़ाई आरोपियों के नाम निशा पुत्री तुलसी राम लाखरे निवासी जग जीवन राम नगर उसकी बहन दीपिका और भाई रामा है पकड़ाई आरोपियों से करीब 4.5 किलो से अधिक गाजा बरामत किया गया है आरोपि इसे इलाके में और आसपास पुडिया बना कर बेशते थे टियाई अजय वर्मा के मुताबिक गिरफतार आरोपि दीपिका एक निजी कॉलेज में पढ़ाई कर रही है वह पढ़ाई के दोरान ही कॉलेज के अन इस्टूडेंट को गाजा सप्लाई करती थी उसके वाटसेप चैटिंग में भी इस बात का जिक्र मिला है वहीं कई अन्य लोग भी भाई बहनों की इस तिकडी से गाजा खरीते थे दीपिका सुगनी देवी कॉलेज में सेकेंडियर की पढ़ाई कर रही है वह इस पूरे काम की मास्टर माइंड भी बताई जा रही है बताया जाता है कि वह कॉलेज के आसपास 10 ग्राम गाजी की पुडिया बना कर उसे 50 से 100 रुपए में बेशती थी कई लड़के उसके संपर्क में रहते थे वह मोबाईल से ही संपर्क कर चलते फिर थे उसकी डिलिबरी करती थी पुलिस के मुताबिक आरोपियों का पूरा परिवार ही गाजा बेचने का काम करता है आरोपियों की मापर भी पहले मादक पदार्थों की खरीदी बिक्री को लेकर केस दर्ज है वही पकड़ाए आरोपियों में दो पर पहले से अपराद दर्ज है पुलिस के मुताबिक सभी मानपूर के पास से गाजा लेकर आते थे, मानपूर से इन लोगों को गाजा सप्लाई करने वालों की तलाश की जा रही है लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करे मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करे 756683551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करे 07662359974 या फिर संपर्क करे 86028859900 पर